दादा इदाते को हाल ही में भटके जमाती और वंचित नागरिकों के लिए उनके विशेष कार्य के लिए भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। उसी के तहत इदाते को भारतीय खेल प्राधिकरण के खेलो इंडिया ट्रेनिंग सेंटर और राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज nagpur विश्वविद्यालय के खेल और शारीरिक शिक्षा विभाग के सहयोग से शताब्दी समारोह के अवसर पर सम्मानित किया गया। पद्मश्री भीकूजी दादा इदाते ने करो जीवन में कुछ भी कम नहीं होगा। दादा इदाते को हाल ही में भटके जमाती और वंचित नागरिकों के लिए उनके विशेष कार्य के लिए भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। इसलिए इदाते को भारतीय खेल प्राधिकरण के खेलो इंडिया ट्रेनिंग सेंटर और राष्ट्रीय संत तुकड़ोजी महाराज nagpur विश्वविद्यालय के खेल और शारीरिक शिक्षा विभाग के सहयोग से शताब्दी समारोह के अवसर पर सम्मानित किया गया। वे सोमवार को विश्वविद्यालय खेल परिसर स्थित व्यवसाय प्रबंधन विभाग के सभागार में आयोजित सम्मान समारोह में बोल रहे थे। कुलगुरु डॉक्टर सुभाष चौधरी के मार्गदर्शन में हुए इस कार्यक्रम की अध्यक्षता प्रोफेसर कुलगुरु डॉक्टर संजय दुधे, प्रमुख अतिथि के रूप में पूर्व विधायक सांसद पद्मश्री डॉक्टर विकास महात्मे, अधिसभा सदस्य वामन तुर्के, पूर्व संचालक डॉक्टर धनंजय वेलुकर, क्रीड़ा व शारीरिक शिक्षण संचालक डॉक्टर शरद सूर्यवंशी उपस्थित थे। जिंदगी के हिस्से के तौर पर कुछ काम आसानी से होते गए। हालांकि यह नहीं सोचा था कि उन्हें उस काम के लिए अवार्ड मिलेगा। आगे बोलते हुए इदाते ने कहा कि मुझे जेल की आदत थी, अवार्ड की नहीं। स्वीकृत कार्य यदि पूरे मनोयोग से किया जाए तो यह आपको रुतबा दिलाता है। महात्मा ज्योतिबा फूले, डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर, इनके विचारों से प्रेरित होकर शैक्षणिक क्षेत्र में काम किया। साथ ही समाज के वंचित भटके जमाती के नागरिकों की समस्या हल करने का काम किया। हम अपनी समस्याओं के रूप में समाज की समस्याओं को हल करने के लिए काम करना चाहिए। समरसता मंचामध्ये काम करीत असताना मिळेल ती जबाबदारी पार पाडली। समरसता मंच में कार्य करते हुए दायित्व का निर्वहन किया। इस दौरान भटके जमाती और मुक्त समाज की समस्याओं का अध्ययन कर एक रिपोर्ट तैयार की गई। इसी रिपोर्ट के आधार पर महाराष्ट्र सरकार ने बाद में इस समाज के विकास के लिए दो मंत्रियों की नियुक्ति की। इसके साथ ही तीन वर्ष के दौरान उन्होंने विभिन्न राज्यों की यात्रा की और एक राष्ट्रीय रिपोर्ट तैयार की। इस रिपोर्ट के आधार पर केंद्र सरकार को बाईस सिफारिशें भेजी गई। इसलिए पहली बार केंद्र सरकार ने वंचित समाज के इस तबके के लिए फंड भी उपलब्ध कराया।